हमारा नेक्स्ट problem है फाइंडिंग द पोजीशन. इसमें आपको एन की वैल्यू दिया गया रहेगा और उसके करस्पॉन्डिंग कुछ आउटपुट प्रिंट हो रहा है। चलिए ये क्वेश्चन समझते हैं पहले। इसमें कहा गया है कि कुछ लोग लाइन बना के खड़े हैं और एक सिलेक्शन प्रोसेस हो रहा है और उस सिलेक्शन प्रोसेस का रूल ये है कि जो भी इवन पोजीशन पे खड़ा होगा हमें उसे सेलेक्ट करके एक क्यू में डालना है। फिर अगेन जो हम नया क्यू बनाएँगे और उसमें इवन पोजीशन वाले पर्सन को डालेंगे तो हम अगेन एक क्यू बनाएँगे। जो नया हम क्यू बनाए थे उसके भी इवन पोजीशन वाले जितने भी पर्सन हैं उसको हम उठा के एक अलग से फिर क्यू बना के उसमें डालेंगे और ये प्रोसेस होता रहेगा। जैसे कि एग्जांपल ये देखिए, एन की वैल्यू अगर फाइव है तो one two three four five person है। फिर जितने भी इवन प्लेस पे पर्सन खड़े थे जैसे टू पे और फोर पे, इनको सेलेक्ट किया गया है। फिर उसके बाद इन टू और फोर में से इवन प्लेस पे जो थे उसको सेलेक्ट किया गया, जैसे फोर, तो फोर आउटपुट आ गया। ऐसे ही एग्जाम्पल टू देखिए, वन से लेकर नाइन तक एलिमेंट हैं और इवन पोजीशन वाले एलिमेंट को सेलेक्ट किए हैं हम, तो टू फोर सिक्स एट आया। फिर उसके बाद इसके इवन पोजीशन क्या है, फोर और एट, और फिर इसका इवन पोजीशन एट है, तो एट एज अ आउटपुट आ गया। जैसे कि दोस्तों देखिए ये है वन से लेकर टेन एलिमेंट है, ये इसका इवन पोजीशन वाला एलिमेंट है और ये इसका इवन पोजीशन वाला एलिमेंट है और ये इसका इवन पोजीशन वाला एलिमेंट है। तो दोस्तों आप इसमें नोटिस कर पा रहे होंगे कि हर बार जब लूप चल रहा है तो एन की वैल्यू हाफ हो जा रही है। यहाँ पे टेन एलिमेंट है तो यहाँ फाइव एलिमेंट हो जा रहा है, फिर यहाँ पे टू हो जा रहा है, फिर यहाँ वन हो जा रहा है। और साथ ही में आप इसके पहला एलिमेंट देखिए तो यहाँ वन था, फिर यहाँ टू हो जा रहा है, फिर यहाँ फोर हो जा रहा है, फिर यहाँ एट हो जा रहा है, यानी टू का मल्टीपल हो जा रहा है हर बार जितने बार ये लूप चल रहा है। तो सबसे पहले हम क्या काम करते हैं कि लॉन्ग लॉन्ग का एक एम डिक्लेयर करते हैं, जिसमें लॉन्ग लॉन्ग वैल्यू भी दे सकते हैं। फिर एक वाइल लूप चलाएँगे जो कि एन ग्रेटर देन जीरो तक चलेगा, एन की वैल्यू जब तक वन से बड़ी है तब तक चलेगा, और हर बार एम की वैल्यू को डबल कर देंगे और एन की वैल्यू को हाफ कर देंगे। फिर लास्ट में इस वाइल लूप से निकल के एम रिटर्न कर देंगे।